नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel Suni tech and education में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC selection post phase 9 ke exam center में आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे या फिर आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके जाएंगे। अगर आप कुछ गलतियां करते हैं तो आपको किन-किन गलतियां करने से आपको exam center में प्रवेश करने में वर्जित होगा, यानी आप इन नहीं कर पाएंगे, आपको लौटा दिया जाएगा। तो दोस्तों ये जानकारी लेने के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है ताकि इस वीडियो में बताया गया पूरी की पूरी जानकारी आपको मिल पाए। दोस्तों चलिए वीडियो की ओर चलते हैं। दोस्तों admit card डाउनलोड करने के बाद आपको इस प्रकार से इंटरफेस होगा। इंटरफेस होने के बाद दोस्तों आपको नीचे की ओर जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक जनरल इंस्ट्रक्शन फॉर कैंडिडेट का एक पेज मिल जाएगा, जिसमें आपको इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है आप कौन-कौन से, अ, मतलब कि आपके डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स नहीं लेके जाना है आपको। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हिंदी फॉर्मेट में भी आपको मिल जाता है इस इंस्ट्रक्शन को। आप यहाँ से अगर हिंदी फॉर्मेट में देखना चाहते हैं तो हिंदी फॉर्मेट में भी देख सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं अभ्यर्थी के लिए सामान्य निर्देश। दोस्तों यहाँ पर 3 नंबर वाले पॉइंट में जैसे कि दिया हुआ है कि अभ्यर्थी परीक्षा की रिपोर्टिंग समय पर सदैव निम्नलिखित अपने साथ लाएं। तो जो जो आपको लेके जाना है यहाँ पर आपको 3 नंबर वाले पॉइंट में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको क्या लेना है कि यहाँ पर दिया हुआ है प्रवेश प्रमाण पत्र यानी admit card लेके जाना है। दूसरा हो गया पासपोर्ट आकार अपनी नवीनतम रंगीन फोटो 2 प्रतियां लेके जाना है। तीसरा हो गया आपके जो है स्पष्ट फोटो वाला मूल रूप से कम से कम एक फोटोयुक्त वैध प्रमाण पत्र, यानी दोस्तों जैसे कि आपके आधार कार्ड हो गया, आपके ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, उसके बाद आपको, अ, आपके वोटर कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ऐसे आपके कोई भी या फिर स्कूल के कोई भी सर्टिफिकेट हो गया, जैसे कि आपके मार्कशीट हो गया या फिर यूनिवर्सिटी के कोई आपके admit card हो गया। तो दोस्तों इस प्रकार से कोई भी आपके डॉक्यूमेंट्स, एक डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है जो कि ओरिजिनल होना चाहिए और आपके फोटो भी साफ-साफ दिखना चाहिए उसमें। उसके बाद दोस्तों इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं घ नंबर में, घ नंबर में आपके दिए हुए हैं यदि फोटो पहचान पत्र में पूर्ण जन्म तिथि अंकित नहीं है तो उम्मीदवार को अपनी जन्म तिथि को साक्ष्य के रूप में अतिरिक्त मूल दस्तावेज लगाना, अ, लाना होगा, जिसमें जन्म तिथि वही हो जो कि प्रवेश प्रमाण पत्र में अंकित है। दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं कि, अ, जैसे कि आप आधार कार्ड, आधार कार्ड में बहुत सारे कैंडिडेट का ऐसा भी होता है कि अपने डेट ऑफ बर्थ जो है, जैसे कि मान लीजिए आपके, अ, 2 जनवरी 1995 आपका डेट ऑफ बर्थ है और उनमें से आपके जो आधार कार्ड में लिखा हुआ है उसमें लिखा हुआ है 1995 यानी 1995 केवल ईयर दिया हुआ है, जबकि आपके प्रवेश प्रमाण पत्र यानी admit card में जो है, admit card में आपके फुल डेट ऑफ बर्थ है। तो इस कंडीशन में दोस्तों आप आधार कार्ड ना लाएं, उसमें आपको, अम, प्रॉब्लम होगा, आपको इन होने नहीं देगा। दोस्तों इसमें क्या होता है कि आपके आधार कार्ड में देखना है, आप जो भी डॉक्यूमेंट्स ला रहे हैं आपके admit card और आपके डॉक्यूमेंट्स में जो कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में आपके फादर्स नेम, आपके नेम्स और मतलब कि आपके डेट ऑफ बर्थ में किसी भी तरह के त्रुटियां यानी किसी भी प्रकार के स्पेलिंग में गलती नहीं होनी चाहिए, एकदम सेम टू सेम मैच होना चाहिए। तो दोस्तों ये तो आपको पता चल गया कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट्स लाना है, कौन सा डॉक्यूमेंट्स नहीं लाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर जैसे कि कोविड नाइन्टीन के लिए बताया गया कि फेस मास्क, तो फेस मास्क आपको लेके आना ही है। उसके बाद जैसे कि दोस्तों निर्देश के अनुसार जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हैंड सैनिटाइजर का एक पारदर्शी बोतल आपको लेके जाना है। अगर नहीं भी लेके जाते हैं तो हैंड सैनिटाइज के लिए आपको वहाँ पर सैनिटाइजर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पारदर्शी पानी बोतल, तो दोस्तों आप पानी बोतल ले भी जा सकते हैं या फिर नहीं ले जाने से भी चलेगा, आपकी ये व्यवस्था वहाँ पर सेंटर में मिल जाती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ज नंबर जो है यहाँ पर देख सकते हैं प्रवेश प्रमाण पत्र के साथ दिया गया कोविड नाइन्टीन के घोषणा प्रमाण पत्र के प्रिंट आउट आपको लेके जाना है। तो दोस्तों यहाँ आपके मन में सवाल होगा कि कौन सा घोषणा पत्र मुझे लेके जाना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको हिंदी या फिर इंग्लिश फॉर्मेट में, दोनों फॉर्मेट में ये वाला पत्र आपको मिल जाएगा। तो ये वाला जो पेज है सात सातवां नंबर वाला पेज इंग्लिश हिंदी फॉर्मेट में है और ऊपर में आप देख सकते हैं आपको इंग्लिश फॉर्मेट में भी ये वाला मिल जाएगा। तो कोई भी एक फॉर्म को इंग्लिश फॉर्मेट हो या फिर हिंदी फॉर्मेट हो, आपको इसको प्रिंट आउट कर लेना है। और अगर दोस्तों इस फॉर्म को आपको भरना भरने नहीं आ रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा, कंफ्यूज है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, इसके बारे में मैं, मैं वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों चलिए क्या क्या लेके नहीं जाना मैं बता दूं। अगर आपके पास कोई भी वैसे रिंग पहना हुआ है आप, या फिर आप गर्ल्स कैंडिडेट है तो आप ये रिंग या फिर आप जो आपके नोजेस नोज रिंग होता है तो ये सब पहन के ना जाएं, ना कड़ा पहन के जाएं, ना बेल्ट लगा के, ये सब आपके अलाउड नहीं है उन सेंटरों पे। तो दोस्तों किसी भी प्रकार के मेटल आप लेके ना जाएं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सभी को समझ में आ गया होगा कि आपको क्या क्या लेके जाना है और क्या क्या लेके नहीं जाना है। वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें और इसी प्रकार के और भी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।